तो दोस्तों सद्धी क्लासेस में आपका स्वागत है जैसा है कि आप जानते हैं यहां पे कूल इंडिया लिमिटेड के लिए आपका जो है नॉन टेक का पूरा तैयारी करवाया जा रहा है यहां पे तो नॉन टेक में आपको मालूम है math है, reasoning है, English है और GST के वाला पोसन है, ठीक है, तो उन सारे subject के लिए जो है regular आपको जो है वीडियो प्रवाइट कराया जा रहा है, और ये सारे जो वीडियो हैं आपको जो है, मतलब authentic है, और ये ऐसा नहीं है कि कहीं से कुछ भी उठा कर आ जा रहा है, बिल्कुल जिन्मीन जो कि मतलब की आपका आने की संभावना उसमें बहुत ही ज्यादा है, तो कि ये जो source लिया जा रहा है, वो मतलब कहीं न कहीं, आपका कहीं exam में पुछा हुआ है, जैसे कि assistant level का जो exam होता है, assistant engineer, या फिर आपका जो पहले बीटे की level पे exam हो कर चुके हैं, अधि मान लेते हैं, आज मैं बात कर रहा हूं मैद का, ठीक है, तो previous year की जहां तक बात किया रहा है, तो वो तो खतम हो चुका है, आपका previous year का, ये आपका first जो है, आप जो लोग तयारी कर चुके हैं, उन लोग के लिए practice paper है, तो जैसे ही यदि आपके सामने आता है question, तो उसको आप पहुच किजिएगा, इसके बाद आप try किजिएगा, आप से बन रहा है कि नहीं बन रहा है, अधि नहीं बन रहा है, तो आप फिर solution दिखिएगा, ये बन दाई से, जो लोग बिलकुल अधि नहीं जानते हैं, उनके लिए video आप seriously दिखिएगा, no time क किजिएगा, और आप सीखने का मतलब की परियास किजिएगा, तो कि maximum chance है कि आपको question यहां से दिखने को मिल जाएंगे, ये जो math का series है, इसमें आप देखिएगा कि मतलब topic wise हम लोग चलेंगे, ठीक है, जैसे कि मैं एक number system लिया हूँ, number system के बाद आपका proportion लेंगे, ठीक है, इसी तरह से जिसे percentage हो गया, time and distance, work done, जो जो भी main topic है, आपका arithmetic का, क्योंकि आपके question में जो है, advance का जो जिसे कि आपका technometric हो गया, geometry हो गया, mensuration होगा, तो वो सारा portion जो है नहीं पुछा गया है, तो उसको हम लोग last में देखेंगे, बाकि जो arithmetic का portion है, उसको हम लोग topic wise जो है, करते जाएंगे, और एक जो set आपको हम प्रोवाइड कराएंगे, जिसमें की mix question का होगा, उसमें पुरा मतलब arithmetic का practice set होगा, तो जो लोग भी तयारी कर चुके हैं, उनके लिए practice set होगा, जो लोग भी अभी बिल्कुल नए series से तयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये मतलब learning process का होगा, ठीक है, इसमें हम लोग number system की बात करेंगे, तो इस वाले में दिखिए, जो question मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, इनकी संभावना बहुत ही जादा है, क्योंकि ये सारे question कही न कहीं पूछे जा चुके हैं, तो आप seriously इसको practice कीजेगा, जो लोग भी math अच्छी तर से आपके लिए easy है, उस वाले method को अपनाईएगा, ठीक है, जो लोग बिल्कुल अभी नए सीरी से तयारी कर रहे हैं, उनके लिए learning आपका, मतलब की exam की type का हो गई है, ठीक है, तो दिखिए यहाँ पे जो first question, जो लोग भी नए है, आप इस video के description link में चले जाएगा, ताकि आ चारा subject जो है, यहाँ पे चालूब कर दिया गया है, और आपके exam से पहले पुरा उमीद है कि खतम कर दिया जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से आप तयारी अपना बेटर रखिए, ठीक है, यहाँ पे जो question आप से पूछा जा रहा है, वो बोला जा रहा है, कि with you one of the following is the minimum value of the sum of the two integer, whose product is 24, तो यानि कि यहाँ पे जो है, इनका जो यहाँ पे option जो दिया गया है, तो उन में से आपको बताना है कि इन मतलब दो आपके number का, ठीक है, यहाँ पे जो है, आपके दो number है, first and second जो है, ठीक है, यह दो number है, तो इन दो number का जो product है, सपोर्ज यह A और B, ठीक है, तो A, B का जो product है, वो आपका 24 है, तो आपको बताना है कि इन में से वो कौन A और B का sum देंगे, जिनका मतलब कि minimum value है, यानि कि यहाँ पे जो option में आपको निकालना है, ठीक है, तो अब देखिए, यहाँ पे आपको option से जाना बहुत ही easy रहेगा, आप सबसे पहले आप यह जो 24 है, तो 24 का जो आपका multiplier होगा, वो क्या हो सकता है, ठीक है, जैसे आप देखिए गया, यह 2 into 2, यह आपका 2, यानि 6 हो गया, ठीक है, यह आपका 12 हो गया, और यहाँ से आप देखिएगा, तो यह आपका कितना हो जाएगा, 2, 2, 4, 4, 2, 8, और 8, 3, 24, यहाँ पे यह आप अधि 24 को, अधि multiplier आप देखिएगा, ठीक है, तो सबसे बड़ा multiplier क्या हो जाएगा, 12 into 2 हो जाएगा, इसके बाद second आदि आप multiplier देखिएगा, ठीक है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, 6 into 4 हो जाएगा, यह 8 into 3 हो जाएगा, यह 24 into 1 हो गया, यानि कि यह A और यह B, ठीक है, यानि कि आप यहां से देख सकते हैं, आपने option से match करेंगे, तो 12 और 12 और 14 यानि कि यहां पे कहीं भी 14 नहीं आ रहा है, यानि कि यह तो हो नहीं सकता है, तो इसको आप अटा सकते हैं, इसके बाद देखिए 6 और 4 यह 10, यानि कि यह 2 आपके multiplier हैं, जो कि multiply करने पे आपके 24 अधर option को भी आप यहां से check किजे, अटरी के 24 यह तो सही है, लेकिन 8 और 3 किजेगा तो यह 11 यह भी आपके option में है, ठीक है, लेकिन यहां पे जो भोला गया है, वो minimum value के बारे में भोला गया है, ठीक है, कि minimum जो होगा, जो sum आएगा, वो कितना होगा, तो इस तरह से यह वा possibility लिखिए जितना कि product 24 बन सकता है, इसके बाद 24 का देखिएगा, तो यहां पे देखिए 24 और यह 25 हो जाएगा, जो कि आपके answer में यह भी है, यहां पे आप देखिएगा, तो 25 भी आरा है, लेकिन आप से minimum कुछा जा जा रहा है, तो minimum में आपका क्या होगा, 10 होगा, तो इ जो में यूज कर रहा हूँ, आप भी वही method यूज कीजिए, इस से होगा क्या कि आप जो है, थोड़ा सा fast कर सकते हैं, इसमें आप जो है, जो भी power आपका है, उसको same कर लीजिए, ताकि आपको जो है, इक्वेट करने में जो है, आपको मतलब की बहुत ज्यादा health मिलेगा, suppose यहाँ पर मैं 9 की बात करता हूँ, तो 9 का यहाँ पर power कितना है, 1 by 3 हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद 20 के मैं बात करूँ, तो यहाँ पर क्या जाएगा, और 25 के मैं बात करूँ, तो 1 by 6 हो जाएगा, इसके बाद power सबका अधी हम बराबर कर लेंगे, तो हम उसको जो है, इसली कर सकते हैं, तो देखिए, यहाँ पे आप 6, 4 और 3 का LCM लिजेगा, तो वो कितना हो जाएगा, आपका 12 होगा, और 12 जो है, आप सब का मतलब power नीचे कर लिजे, तो यहाँ पे देखिए, आप 2 से multiply कर दीजे, उपर नीचे, यहाँ पे भी आप 2 से multiply किजे, यहाँ से 3 का म्लिटिप्लाइ किजे, यहाँ उपर 3 का कर लिजे, और यहाँ पे यह 4 का म्लिटिप्लाइ किजे, उपर भी आप 4 का कर लिजेगा, तो आप देखिए, तो यह तो आपका 12 होजाएगा, क्योंकि 1by 12 ठीक है, तो यहाँ पे 12 और इसके बाद हाँ 9 का power कितना हो जाएगा, इसके बार इसको देखिए जाएगा तो 20 के पावर 3 हो जाएगा और यहाँ पे जो है यह आपका 12 हो जाएगा यहाँ पे देखिएगा तो यह आपका 12 हो जाएगा और यह आपका कितना हो जाएगा 25 का पावर कितना हो जाएगा यह आपका 2 हो जाएगा अब यहाँ पे चुकी सब का घात बराबर हो गया पावन तो आप इजली अब जो है एकवेट कर सकते हैं और आपके एंसर तक अपपहुँ सकते हैं जिसे 25 का तो सब को मालूम ही है कि 625 हो जाएगा इसका भी आप जानते हैं कि 400 होता है बीच से मल्टिप्लाई करेंगे तो यह फिर आपका 8000 हो जाएगा यहाँ पर आपको मालूम है कि 9 के पावर 3 होता 727 होता है ठीक है और इसको फिर आपको 9 से मल्टिप्लाई करना होगा तो यह जो आपका आएगा लगबंक 6561 आएगा ठीक है तो अब आप इसली कर सकते हैं हो ज्यादा है तो इस तरह से देखे 625 जो है आपका सबसे कम है यानि कि 25 वाला जो है आपका तो यह आपके पास option है और एक option यह है यहीं दो option में से कोई हो सकता है इसके बाद देखे 2nd last में देखे जाए तो यह कौन सा है आपका highest जो है आपका 20 के पावर वाला है तो अब यह पावर बराबर किया जाता है तो हमेशा LCM लेकर ही किया जाता है ठीक है वो एक मतलब की method है जिसके थुरू आप LCM लेकर बराबर कर सकते हैं इस तरह से आप multiply किजिएगा तो हो सकता है थोड़ा टाइम जाला लगे तो इसलिए आप LCM वाला method हमेशा यूज नहीं है ठीक है पावर वाला जो रहता है उसमें थोड़ा सा बस दिख्कत आता है ठीक है उसमें भी आपको दिख्कत नहीं आएगा अभी तो जैसे में पावर वाला भी बताऊंगा ठीक है यहां पर बात करते हैं simple अभी तो यहां पर क्या है 7 है ठीक है तो यहां पर चुक तो यहां पर multiply है यह one है यह power जो है आप इसको as it is रख दीजिए तो यहां पर दीखे one और zero को आप अधी कितना भी 5 चड़ाईएगा तो वह आपका same value होगा यानि कि one का तो one ही हो जाएगा अब यहां पर जो है आपका ठीक है तो इसको आप कहा किजिए कि चार से मतलब कि divide कि यह चार से जब divide किए जो remainder आ रहा है तो remainder आएगा करना तो आपको यह मालूम है कि यह last का two digit होता है उसी को आप divide किजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि चार से individual है कि नहीं है और कितना reminder आ रहा है तो यहां पर दीखिए आपका false से किजिएगा तो four एक बार में और यह 13 चर्ति 12 यानि कि एक आपका remainder आ रहा है तो इसको जब आप दिखिएगा तो यह आपका कितना हो जाएगा 7 इंटू 1 यानि कि 7 आएगा ठीक है अब देखिए तो इसका answer आपका 7 हो जाएगा अधर कुछ और भी आता है तो उसको भी आप समझ लीजिए ताकि आपका concept जो ही clear हो जाए दिखिए अधी आपका किसी भी number का last digit या unit digit पूरता है अधी power दिया गया है तो उस power को सबसे पहले आप क्या किजिए कि इस power को आप जो है 4 से divide किजिए चीक है 4 से divide करने के लिए पूरे number की ज़रूदत नहीं है क्योंकि 4 का जो division का method होता है वो last का जिद द पूरी तरह से divisible है या नहीं है जैसे यहाँ पर 153 था तो आपको पूरा 153 को देखने के जुड़त नहीं है लास्ट कट टू जिद बस आप चेक किजिए कि 4 से divisible करने के बाद जो है remainder कितना आ रहा है तो यह आपका वही उसका remainder हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर देख रहा ह तो यह आपका जो आएगा यह कितना आएगा 7 के पावर 1 यह 7 आ जाएगा और यहाँ पर जो 1 है ठीक है तो यह 1 जो है 1 1 आप 72 भार भी किजिएगा तो उसका जो unit place होगा वो तो semi होगा और 1 के भी 0 के भी case में आपका semi होता है तो यह 7 यहाँ से आ गया और 1 यह तो आप मु गया है उसको हमने 4 से डिवाइड किया 4 से डिवाइड करने के बाद जो भी remainder आ रहा है उसको जो भी number गया है उसके last digit पावर पे हमने कर दिया और जो आएगा उसको हम multiply करके देख लेंगे कि कितना आ रहा है ठीक है suppose की power जो है आपका case 2 ले लिए यह ठीक है इस case में अधिम करना होगा तो उस case में जो भी आपका last digit होगा ठीक है जो भी last digit जैसे इसी का हम example लेते हैं यह चुकि 1 का तो मालूम रहता है लेकिन इसको जब आप 4 कीजिएगा तो देखे आपका यह पूरी तरह से कट जाएगा ठीक है तो यह आपका पूरी तरह से कट जाएगा तो इस case से आप multiply कर सकते हैं इसके अलावा suppose कि यहाँ पे last digit 1 नहीं रहता कुछ और remainder आपका 0 आजाता suppose कि मैं आपको एक दूसरा एक्जाम पर ले रहा हूं यहाँ पे कि आपका जो है कुछ number इस तरह से रहता कि suppose यह आपका 192 और यह power जो है suppose कि आपका 72 रहता और इसका last digit आप से प बंतर को चार के डिवाइड करते हैं remainder आपका 0 आथा ठीक है remainder 0 आथा अब आपको निकालना होता unit digit तो प्रूप के पावर remainder 0 आ रहा है तो इस case में क्या होगा कि हम 4 पावर रखते हैं ठीक है अब 4 पावर रखिएगा तो यह कितना आएगा 16 आएगा आपका तो last digit कितना आ र रहा है तो यह आपका क्या हो जाता इसके लिए जो है आपका जो last digit हो जाता वो 6 हो जाता तो बस यही बस दो method है case 1 और case 2 यदि आपका पावर 0 मतलब remainder 0 आता है division के बाद तो उस case में जो ही आपका unit digit है उस पे जो है आप मतलब की charge पावर कीजिए और यदि suppose remainder आ रहा है तो आप पावर वही रखिए जो remainder आ रहा है उस number के digit पे ठीक है तो उबिद करता हूँगे यह दोनों के easy है बहुत सारे इसमें method है जकीन यह method सबसे easy है और आप इसको use कीजिए यह हरेक के लिए अपलिकेवाल है इसमें कोई मतलब special case नहीं है ठीकेवाल इनी number के लिए है ठीक ह देखिए यह भी तो question जिया गया है आपका यह भी unit digit से है आप से पुछा जा रहा है कि मतलब आपका last digit क्या होगा या कभी-कभी unit digit यह पिर last digit पुछा जाता है तो यह तो simple रहता है सपोज कि यह आपका last digit 3 है और यहाँ पी यह last digit 8 है दोनों का multiply कि जाएगा तो कितना हो जा इतना हो जाएगा 28 हो जाएगा ठीक है और चुकि यहाँ पे भी 28 आया तो किवाल हम इसी को देखेंगे 8 को देखेंगे और यहाँ पे आपका 6 है तो इसको देखेंगे तो यह कितना आ जाएगा 48 आ जाएगा और finally हम देख रहे है तो आपका right यहाँ पे क्या रहा है last digit 8 आ तो आपका time जो है बहुत ज्यादा से होगा और आप easily उसको कर सकते हैं तो देखिए एक तो power वाला हम लोग देख लिए दूसरा जो है आपका product वाला देख लिए अब तीसरा जो आप इसका format आता है वो summation वाला आता है ठीक है तो summation वाले में भी हम देख लेते हैं तो इस वा ठीक है unit digit हमेशा same ही आएगा तो यहाँ पर 0 के power है तो यह 0 ही आएगा plus यहाँ पर 1 का भी है तो यह आपका 1 ही आएगा यहाँ पर 2 के power आपका 2 है और यहाँ पर 3 के power आपका 2 है तो इनको सबको आप add कर लिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा यहाँ पर 4 हो ज हो जाएगा तो यह आप देखिए 9, 10 हो जाएगा यानि की 14 हो जाएगा और यहां पर Last speed जो आ राया है ओ क्या आ रहा है आपका 4 आ रहा है तो यहीं आपका क्या हो जाएगा? Right answer हो जाएगा तो इनको product के form में 않은 प्रोड़क्ट के form में या फिर आपका बदकी मतलब कि यह summation के form में question बनते रहते हैं इस पे unity जिता तो आप जो है इसको देखिएगा ज़रूर कि इस type question जो होते हैं बहुत easy होते हैं लेकिन जिनको नहीं मालूम रहता है उनको लगता है कि पूरा अब यह इतना दे दिया है तो कैसे किया जाए तो छोड़ गी सकते हैं तो मैं यह आपको add कर दिया हूँ ताकि यदि आप question आता है तो आप से easily बन जाए नेक्स question की बात करते हैं तो देखिए यह वाला question है आपका जो है जो आप देखे होंगे आपका जो previous year का है तो उस पे nominator और denominator पे question पूछा गया है ठीक है तो इसलिए मैं इसको लिया हूँ वहा पर ही जो question है अलग है लेकिन दोनों जो है आपका मतलब principle सेम है मतलब concept सेम ही है ठीक है यहां पर जो है बोला जा रहा है कि एक fraction है become 1 by 3 when 1 is subtracted from the both the numerator and the denominator the same fractions become 1 by 2 when the 1 is added to the both the numerator and the denominator the sum of the numerator and the denominator of the fraction तो आपका जो fraction का numerator और denominator है यान्स और हर उन दोनों का sum क्या होगा यह चीज आपको यहां पर बताना है तो देखिए suppose कि हम माल लेते हैं कि जो हमारे पास fraction है वो x by y है ठीक है पहले वाले case के लिए मैं बात कर रहा हूँ 1 subtract किया जा रहा है दोनों में से ठीक है तो यह 1 हमने subtract कर दिया तो यह जो आ रहा है 1 by 3 आ रहा है यानि कि आप इसको थोड़ा सा rearrange कर लिजेगा तो यह आपको क्या जाएगा y minus 1 आ जाएगा तो आप इसको y एज़िटी निकाल सकते हैं तो यह कितना हो जाएगा 3x आ जाएगा और यह आपका जो है minus 2 हो जाएगा ठीक है यह यह तो यह आपका half हो जा रहा है तो इस case में आप देखेगा तो यह आपका 2x plus 2 और यह आपका y plus 1 हो जाएगा y का देखे यहाँ पे आपने value निकाला है तो यह वाली value आप direct यहाँ पे put out कर देजे तो 3x minus 2 plus 1 और यह आपका 2x plus 2 हो जाएगा अब इसको आप solve कर लिजेगा तो यह तो 3x और यह तो आपका x हो जाएगा और यहाँ पे देखेगा तो यहाँ पे आपका इधर यह minus 1 हो जाएगा और minus 1 जब इधर जाएगा तो यह कितना हो जाएगा आपका 3 हो जाएगा ठीक है यानि x की value कितनी आगी आपकी 3 आगई तो आप यहाँ पे value x का रग दिए 3 तो यह कितना हो जाएगा 9-2 यानि कितना हो गया यह 7 आगया अब आप देख सकते हैं x की value कितनी है 3 आई है y कितनी है आई है आपका 7 आया है दोनों को add कर दिजे uns और her का तो यह कितना आजाएगा आपका 10 आजाएगा चीछ है 7 और 3 तो यह आपका right answer होगा 3 तो इस तरह से आपके question पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा दिया हूँ कि थोड़ा बहुत चेंड भी करता है तो आप easily इसको कर सके हैं एक question और भी है इस पे इसमें क्या बोला जा रहा है कि एक भीन का her उसके uns से तीन अधिक है आप English में Hindi दोनों पढ़ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और बोला जाए कि यदि uns को साथ बढ़ा दिया जाए तथा हर में से दो घटा दिया जाए तो हमें दो प्राप होता है तो भीन के uns तथा हर का योग क्या होगा वो आपको बताना है question सेम है तो यहां पे देखिए suppose कि आपका ये बोला गया है कि जो आपका denominator fraction है वो तीन जादा है आपका थीक है numerator suppose लिमिनितर आपका x है निमिनितर कितना है x3 है क्योंकि 3 ये बोला जा रहे कि यदि आपका 7 बढ़ा दिया जाए और दी मिनिटर में यदषऑ 2 घटा दिया जाए तो जो आ रहा है कितना रहा है कि ये सो वो 2 आ रहा है तो इसको आप UC2 लिज्जी तो यह x प्लस 7 हो जाएगा और यहाँ पे आप इसको कीजिएगा तो यह चुकी 1 हो जाएगा तो यह आपका 2 x और आपका यह 2 हो जाएगा ठीक है? तो इस तरह से आप देखिएगा तो यह आपका x हो जाएगा और यह आपका 7 और 2 तो यह कितना हो जाएगा आपका 5 हो जाएगा तो इस तरह से x की value 5 हो गया और चुकी आप जानते हैं कि जो आपका diminator है 3 इससे ज्यादा है तो वो कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा और दोनों का जब आप sum किजेगा तो कितना हो जाएगा आट पांच 13 हो जाएगा इस तरह से आपका right answer आजाएगा तो इस तरह से अधि उस format पे आता है थोड़ा बहुत change करके तो भी आप इदली बना सकते हैं अब next question की बात करते हैं यहाँ पे हम आपसे यह सारे question जो हैं आपका बहुत ही इसमें बोला गिया है कि if you write 45 as a sum of the 4 number so that when 2 is added to the first number 2 is subtracted from the second number और third numbers multiply by the 2 and the fourth divide by the 2 you get the same result then the 4 numbers are तो वो 4 number क्या है सबोज यह बोला जा रहा है आपके कि 4 number है ठीक है और उन 4 number में क्या किया जा रहा है कि 1st number में जो है 2 add किया जा रहा है 2nd number में 2 subtract किया जा रहा है और 3rd number में 2 से multiply किया जा रहा है और 4th number में 2 से divide किया जा रहा है तो जो result आ रहा है वो दोनों मतलब की पूरे जो sum है उसके बराबर आ रहा है 4 number के sum के बराबर आ रहा है ठीक है तो इस टाइब को question को आप यदि option से जाईएगा तो बहुत ही जल्दी कर सकते है otherwise equation बनाने की चक्कर में पड़े जाएगा तो time आपका बहुत ज़्यादा ही मतलत की जा सकता है अब देखे यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि चुकि ये 45 आ रहा है ठीक है तो आपको सबसे पहले वही वाला option चेक करना चाहिए जिसे कि आपका last में बोला गया है कि divide किया जा रहा है ठीक है तो आप उस type के option को पहले चेक किजिए जिसमें कि divide करने पे fraction part ना आए ठीक है जिसे suppose कि ये दोनों ऐसे हैं इनको दो से अधी आप divide कर रहा है तो आपका जो है इसमें fraction part नहीं आएगा ठीक है तो आप इन दोनों में से पहले किसी एक को ले सकते हैं ठीक है suppose मैं पहले वी ले रहा हूँ इस question को आप समझे कि कोसिस किजिएगा suppose ये आपका first number है ये आपका second है और आपका ये third है और ये आपका fourth है suppose कि ये 8 है और ये 7 है और ये आपका 10 है और ये आपका 20 है इनका sum भी देखिएगा तो यहाँ पे भी ये 45 आ रहा है ठीक है और जो condition बोला गया है suppose कि आप इसमें जो है 2 add कि जिए तो ठीक है तो ये कितना आ जाएगा 10 आ जाएगा इसमें बोला जा रहा है कि आप 2 minus किजिए तो ये आपका 5 आ जाएगा और इसमें बोला जा रहा है कि आप इसको 2 से multiply किजिए तो ये आपका 20 आ जाएगा और इसमें बोला जा रहा है कि यह 10, 20, 30, 35, 35, 35, 10, 45 यह आपका right answer आ रहा है तो यह आप option से जाहिएगा तो easily कर सकते हैं सब्सक्राइब मैं second option ले रहा हूँ option किस तरह से आपको eliminate करना है वो भी चीज आपको मालम होनी चाहिए ताकि आप जो है fast कर सकते हैं फ्रेक्षन वाला को पहले नहीं लेना है चूकि आपको मालम है कि यह 45 आ रहा है तो फ्रेक्षन से पहले बचना है suppose मैं आप ले रहा हूँ दीख ठीक है क्योंकि यह आपका फ्रेक्षन नहीं देगा यह आपका 2 है 12 है 5 है और यह आपका 26 है तो आपके नुसार जिसी साफ से आप देखिएगा तो यह 45 होई जाएगा sum इसके बाद फर्स्ट वाले नमबर में 2 आपको add करना है तो यह कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा और इसके बाद सेकेंड वाले नमबर में कह करना है 2 minus करना है तो यह 10 हो जाएगा और ठर्डड वाले नमबर में 2 से multiply करना है तो ये कितना हो जाएगा आपका 10 हो जाएगा और सेकंड वाले नमबर में 2 से divide करना है तो ये आपका कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा इसके बाद आप ये देखे तो match कर रहा है क्या 10, 20, 30 और यह आपका 7, कितना हो गया, 37 हो गया, जो कि आपका right answer नहीं है, sum आना, चाहिए कितना 45 आना चाहिए, ठीक है, तो इस तरह से आप question को solve कर सकते हैं, very simple way, आपको थोड़ा सा मतलब कि option से भी खेलना होगा, जाकि आपका time save हो सेगे, अब देखिए, यह हमेशा मतलब कि आपक तो है dividend divisor और आपका question से question पूछा जाता है, ठीक है, तो उसको जो है, आप ध्यान से समझ लीजिए एक बार, इसमें देखिए, question जो बोला गया है, आपका, यह बोला जाए कि a number when divided by the sum of आपका 555 and आपका 445, give two times their difference as a question and these as a reminder, the number is, तो वो number कौन है, सपोज कि यह कोई number है, x, ठीक है, इसको बोला जाए रहा है, जो आपका यह sum है, आपका 555 plus आपका 445, उनसे divide किया जा रहा है, और इस case में जो आपका यहाँ पे भागफल आ रहा है, वो कितना रहा है, इन दोनों के difference के दुगने के बराबर, इन दोनों का difference जदी आप देखते हैं, तो यह आपका 110 210 आ रहा है, ठीक है, और इनका अधी दुगना यहाँ पे देखा जाए तो कितना हो जाएगा, आपका 220 हो जाएगा, और बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो remainder आ रहा है, वो कितना आ रहा है, आपका 30 आ रहा है, जैनि कि अब हम number की बात करें, तो आपको मालुम ही है, कि जो आ 220 आ रहा है, और remainder को add कर देते हैं, तो हमको यह number निकल जाता है, तो इसको आप किजएगा, तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे 4-0 आ जाएगा, ठीक है, और यह आप 30 आड कर दीजिएगा, तो आपको answer आएगा, आप देख सकते हैं, कि आपका answer कौन match कर रहा है, तो यह आपक question आता है, ठीक है, तो आप easily इसको कर सकते हैं, और बस इसमें समझना रहता है कि क्या question बोल रहा है, ठीक है, इसके बाद आप easily आप format में कर सकते हैं, इस type of question आपको, मतलब easily number दिरा के जाते हैं, नेक्स question की बात करते हैं, यहाँ पे दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए, जो क्योंकि इसमें क्या है कि मतलब थोड़ा answer question से related खुद आप करते हैं और एंसर भी create किया जाता है तो थोड़ा सा practical होता है इसलिए ज्यादा यह पूछा जाता है आपसे इसको करने के लिए दो method है एक तो आपका जो है simple method है और दूसरा जो है allegation का method है यानि कि आप एक तो option से जा सकते हैं जो की बहुत easy रहता है और दूसरा जो है allegation method दोनों method मैं आपको बता रहा हूं जो method आपको easy लगे उस method से आप कीजिएगा ठीक है अब देर यहां पे जो question बोला जा रहा है बोला जा रहा है तो तो बोला जा रहा है कि मोहन gets three marks for the each correct answer and the root the two marks for the each wrong answer यानि कि three marks right के लिए मिल रहा है एक question का और दो marks यह जो है यह यह रॉंग कर रहा है तो मतलब कि उसका cut रहा है he attempt 30 sums and obtain the 40 marks ठीक है तीस question attempt करता है और 40 number वो राप्त करता है तो बोला जा रहा है कि the number of the sums solve the correctly यानि कि किसने number of sums जो है मुनोंने पतलब correct answer किया हुआ है यानि total number of correct question पूछा जा रहा है आपसे तो suppose मैं एक option ले रहा हूं सबसे पहले मैं 15 ले रहा हूं suppose कि 15 यदि correct answer कर रहा है तो इनका जो number होगा यह जो marks आएगा वो कितना आएगा दोस्तों तो एक question के लिए तीन number विलना आए तो इनका कितना आएगा 45 आएगा ठीक है यह आपका marks आएगा और यहाँ पे suppose यह 15 अजी correct कर लिए हैं तो wrong कितने किया होंगे 15 किया होंगे total यह 30 question item कर रहा है तो इनका इनका यह minus 30 हो गया होगा जोस्तों ठीक है अब दोनों को आप add करते हैं तो यह कितना आ रहा है यह 15 आ रहा है लेकिन इनका तो mark 40 हा रहा है दोस्तों तो यह तो आपका answer हो नहीं सकता है तो आप इसको इसी तरह से cancel out कर सकते हैं दोस्तों फिर आपको थोड़ा सा जाना है वड़े कि बहुत ज्यादा number कम है तो इसको बढ़ाना पड़ेगा question item ठीक है तो आप 20 पे जाएए तो 20 पे दी जा रहा है तो 20 औ जाएगा दोस्तों अब इन दोनों को आप एड़ की दिएगा तो देखिए आपका 40 आजाएगा दोस्तों यह जो कि आपका right answer होगा चाहे तो आप 25 भी ले सकते हैं 10 का तो कोई option ही नहीं आगा क्योंकि 15 पे नहीं आ रहा है तो 10 पे आने की संभावना नहीं है तो इस तरह स आप इसको जो है by option जा सकते हैं जो कि यह अच्छा method है और आपका time भी इसमें कम लगेगा एक जो और method होता है ठीक है वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो उस वाले में क्या है कि माल लीजे कि यह जो person है वो पूरा का पूरा question सही किये है तो यानि 30 question है और 10 number का है यानि क इनको total 90 number मिला होगा ठीक है अधी suppose कि यह 30 question है और 300 के 300 जो है question इन्हों ने गलत किया है यानि कि minus 2 mark है तो यह कितना हो जाएगा आपका minus 60 ठीक है लेकिन इनका जो number आया हुआ है कितना है दोस्तो 40 आया है दोनों मिलाने के बाद अब यहां पर देखिएगा तो आपको allegation से म वो यह बताता है कि आपका जो है यह number of question कि इस ratio में सही और गलत है तो यह आप जानते है कि यह जो हमने लिए था correct के लिए था और यह आपका wrong के लिए लिए था दोस्तों तो यहां पर जो है two times मतलब कि correct है और one times जो है wrong है total question कितना है 30 है और इन दोनों का अधी आप sum दिख बराबर हो जाएगा एक part और चुकि यह correct का पूछा जा रहा है तो यह कितना हो जाएगा 20 का हो जाएगा तो यह आपको यह फाइदा हो जाएगा अब इसमें आपको एक और फाइदा होता है चुकि यह इस option में ज़्यादी wrong का भी पूछता तो आप इसमें से minus कर सकते हैं या फिर आप इसी से कर सकते हैं कि एक part 10 है यानि कि wrong कितना है यहाँ पे 10 है total आपका question कितना हो गया 30 हो गया तो इस टाइप तो कोई भी दिक्कत आपको आनी नहीं चाहिए ठीक है और यह question आप ज़रू प्रैक्टिस कर लीजएगा तो कि इस टाइप question बराबर पूछे जात by 75 यानि कि 75 the number is तो कोई एक number है जो कि अपना 2 3rd से जो है कितना ज्यादा है वो 75 ज्यादा है यानि कि यह सबोज number x है और इसका 2 by 3rd x जो दिया गया है उसका जो है उससे दोनों में अंतर कितना का है 75 का है यहीं आपका equation होनेगा इसके बाद जो है आप 3x कीजएगा यहाँ अपर देखिएगा तो यह आपका 3x-2x हो जाएगा लेकिन यहाँ पर एक मिनट चेक किजए यह 2 5 हो जाएगा ठीक है यह आपका 5 होगा तो आप देखिएगा 5x-2x यह 3x हो जाएगा 3x by 5 और यह आपका 75 हो जाएगा तो आप इसली अप निगाल सकते है एक्स की value तो यहा 15 हो जाएगा और यह x की value जो होगी वो कितनी हो जाएगी 125 हो जाएगी और यही x की value आप से पूछी जा रही है तो यही आपका क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगी तो यही चोटा question में पूछा जाता है तो इस टाइप से question बन सकते हैं ठीक है next question की बात करते हैं दोस्तों तो यह आपका जो है question है बहुत अच्छा question है इसको जो है आप attempt कीजिए इसमें बोला जा रहा है कि किसी कलब के सभी सदस्य कलब के सदस्यों की संख्या के समान ही रुपे और पैसे का योगदान देते हैं यदि कुल योगदान जो रासी आपका 25-25 है तो कलब के सदस्यों की संख्या मतलब क्या होगी यह आपको बदाना है ठीक है कि suppose यह कोई एक Club है ठीक है इसमें कछ आपके जो है फर्षन है ठीक है तो इसमेम जो है जो जितना know of person है उतना मतलब की पैसा और आपका इसCorne रुपया और पैसा मतलब दे रहा है और जब सबका में लए जा रहा है तो वो कितना आ रहा है आपका 25-25 रुपय आ रहा है तो आपको इसमें बताना है कि जो number of person है इसमें इस पूरे member में मतलब total जो club में member है वो कितने हैं वो आपको बताना है यानि कि member की संख्या आपको बतानी है तो यहाँ पे देखिए यदि आप basic method से जाएगा तो आपको time इसमें ज्यादा लग जाएगा यदि आप option से जाएगा तो इसको बहुत ही ज़्यादी आप कर सकते हैं अब देखिए suppose कि यदि basic method से ही आपको जाना है तो मैं equation बता जेता हूँ आपको तो देखिए यहाँ पे suppose कि जो एक club है उसमें total जो है x member है ठीक है और ये जो x member है आपके ठीक है तो ये x member जो है जो donate कर रहे है पैसा वो कितने कर रहे है वो x ये आपका रुपीज में कर रहे है और ये जो है आपका x पैसा में भी कर रहे है ठीक है इनी को जो है मिलाने के बाद जो है अब देखिए यहाँ पर यह जो आपका member है यह जो पैसा है अब पैसा को जो है रुपया में करवट कर लिएगा तो इसको 100 से आप डिवाइट कर दीजिएगा तो यह आपका रुपया हो जाएगा तो यह question बुला गया है कि जितने member है उतन रुपय और उतने पैसे जो है वो मतलब की योगदान दे रहा है उसके बाद जो आप इनका जो सम आ रहा है वो 25 125 आ रहा है तो इसको हमने रुपया में convert कर लिया है ताकि मतलब की calculation easy हो जाए तो इसके बाद आप चाहे तो इसको multiply कर सकते हैं दोस्तो तो x square हो जाएगा यहा से यह कोई दिकत नहीं होनी चाहिए अब आप चाहे तो इसको जो है आप एड कर सकते हैं तो यह आपका कितना हो जाएगा 101 यह square हो जाएगा और यह आप देखिएगा तो यह 25 125 और यहां पर यह double zero कर दीजिए दोस्तो तो यह आपका मतलब की आ जाएगा तो यह आप जो है यह आपका यह आपका यह 25 हो जाएगा और यह एकस की वेलू कितनी हो जाएगी तो 50 हो जाएगा ठीक है यानि कि member of club जो होगा वो कितना हो जाएगा आपका 50 होगा जो कि यह right answer होगा लेकिन इसको करने में आपको time लगेगा ठीक है यह basic method है आप इसको easily कैसे कर सकते हैं by option व को दिकत नहीं है सपोज यह 60 member हैं और यह जो है 60 रूपे और यह 60 पैसे आपको denote कर रहे हैं तो यह आपका पैसा में इसको convert कर लिजिए चाहें आप अभी नहीं करना चाहरे हैं तो बार में भी कर सकते हैं को सब्सक्राइब यह उतना आना चाहिए 2525 तो आप देखिएगा तो आपको इसको करने के अब आगे ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी किया है तो इसको करने के ज़रूरत नहीं है तो इसको करने के ज़रूरत नहीं है सपोज इसी तरह मैं अधी 55 की बात करूँ तो यह 55 इंटू 55 और यह सपोज यह 55 है और यह आपको जो है इसको चेंज कर लिजिए यह आपका 25 आना चाहिए लेकिन आप देखिएगा कि इन दोनों का अधी आप मल्टिप्लाई करते हैं तो यह सपोज 50 हो गया और यह 50 रुपे और यह 50 पैसे ठीक है यह डोनेट किया जा रहा है तो यह 2500 आपका 25 हो रहा है तो आप देखिएगा यह 2500 आ रहा है तो आप आगे बढ़िएगा अब इनको मल्टिप्लाई किजिएगा तो देखिए 00 है वो कर जाएगा आपका 25 यह अभी मैं आपको अगले सीरीज में यह आपका लेबल वन है नमपर चेंजिंग हो जो मैं कोस्टन कराऊंगा जिसमें कि आपका यूनिट डीजिट और आपका डेसमल डीजट का रहता है कि एक्सेंज कीजिए और इसके बाद वह उतना ज्यादा हो जाता है यह उतना कम हो जात है तो वह मंत के जड़ी कि दो मिनट लग जाएगा उस कोशिट रुकन में दोस्तों या बहुत पास जादी कैल्कुलेशन है तो मिनुम्म तो जो है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरह से ओप्शन के सांथ आपको खेलना है तो यह जो आज का जो सीरी था आज अजिस्टेंट इंजिनियर लेवल के कोश्टन आया हुए है ठीक है उनको मैं सॉल्व करा हूँगा ताकि आपका जो लोग यदि सपोज की टॉपिक वाइज पढ़ना चांते हैं तो वो टॉपिक वाइज भी देखें तो कि इसमें भी पूरा कोश्टन सेलेक्टेड कोश् इस रहेगा तो इस तरह से आपको मान के चलिए कि इसमें से अच्छा नंबर मतलब 25 तक आप ला सकते हैं और जिनका math reasoning अच्छा है तो वो 50 दिला सकते हैं तो ये series आपकी चलती रहेगी बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप चैनल एजी subscribe नहीं किये है तो चैनल को ये प्यार जो है हमें आगे बढ़ने के लिए रेडित करता है उमिद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लागा हुआ तो जरूर लाइक कर दिएगा दोस्तों थैंक्यू